नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। आज तारीख है आपकी 4 नवंबर 2021 की। शिक्षा संबंधित क्या सभी अपडेट हैं कि करके सभी की बात करेंगे, पर उनको देखने से पहले आप सभी को, आपको और आपके पूरे परिवार को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएँ। देखते हैं हमारी क्या कुछ अपडेट है। यहाँ पर एक लाइन बहुत ही सुंदर सी लिखी हुई है कि दीपावली में दीपों का दीदार हो और खुशियों की जो है वो बौछार हो। तो सबसे पहली अपडेट है डीएलएड के संदर्भ में कि बैक पेपर में पैंसठ प्रतिशत छात्र जो है वो पास हुए हैं। प्रयागराज से न्यूज़ है कि DELED 2018 बैच के तृतीय सेमेस्टर बैक पेपर जो है उसका रिजल्ट घोषित हो चुका है और पैंसठ परसेंट अभ्यर्थी सफल हुए हैं। परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय ने डीएलएड प्रथम और तृतीय सेमेस्टर बैक पेपर का परिणाम बुधवार को जो है वो घोषित कर दिया। 2018 बैच के जो थर्ड सेमेस्टर है उसमें तैंतीस हजार सात सौ तिरानवे अभ्यर्थी सम्मिलित हुए, जिनमें से इक्कीस हजार नौ सौ उनहत्तर जो है अभ्यर्थी सफल हैं। साथ ही साथ ग्यारह हजार सात सौ पचासी फेल भी हो गए हैं। इसी प्रकार DELED 2017 बैच की बात करें तो तृतीय जो सेमेस्टर बैक पेपर है उसमें सम्मिलित 8060 प्रशिक्षु में से 5824 हैं जो कि पास हैं और 2220 छात्र ऐसे हैं जो फेल हैं। तो परसेंटेज 72.25 फीसदी जो है वो रहा। और 2018 बैच का जो पहला सेमेस्टर बैक पेपर में सम्मिलित छात्र थे 10,000 के समथिंग में, उनमें से लगभग 75.54% जो है वो पास रहे। वहीं DELED 2017 batch first semester back paper में शामिल 220 प्रशिक्षुओं में से 202 जो है वो पास और 15 जो है वो फेल रहे। अगली न्यूज़ देखते हैं स्टाफ नर्स अभ्यर्थी भर्ती से संबंधित कि अभ्यर्थियों से आयोग ने मांगी जो है वो सूचना। 13 तक जो है वो आयोग की वेबसाइट पर ऑनलाइन जो है वो जानकारी देनी होगी। प्रयागराज से जो है वो न्यूज़ है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने staff nurse sister grade 2 भर्ती परीक्षा 2021 में शामिल हुए जो अभ्यर्थी हैं उनसे शैक्षिक दस्तावेजों की जानकारी मांगी है। ईडब्ल्यूएस ओबीसी वर्ग के ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने उक्त जो लिखित परीक्षा है उसमें 25 अंक और उससे अधिक व अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति श्रेणी के ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने 20 अंक और उससे अधिक अंक प्राप्त किए हैं, उन अभ्यर्थियों की सूची आयोग की जो वेबसाइट है उस पर जो है वो उपलब्ध है। अभ्यर्थियों से ऑनलाइन दावे के समर्थन में समस्त शैक्षिक अंक पत्र, प्रमाण पत्र, अनुभव संबंधी प्रमाण पत्र, आरक्षित जो श्रेणी है उसकी दशा में ये सारी डिटेल जो है वो मांगी गई है। अगली न्यूज़ है DAROGA BHARTI से संबंधित कि इसकी लिखित परीक्षा 12 नवंबर को जो है वो होगी और ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन था इसका वो भी मैंने आपको जो है वो दिखाया था, जिसमें अलग-अलग पद थे। प्रोन्नति बोर्ड ने सब इंस्पेक्टर नागरिक पुलिस, प्लाटून कमांडर पीएससी और अग्निशमन विभाग में अग्निशमन द्वितीय अधिकारी के 9534 पदों के लिए ऑनलाइन लिखित परीक्षा 12 नवंबर से 2 दिसंबर के बीच 3 चरणों में जो है वो होगी।
वस्तुनिष्ठ प्रकार की परीक्षा होगी, 400 अंकों की होगी। बाकी पहला जो चरण है वो 12 से 17 नवंबर, दूसरा जो है 19 से 24 नवंबर और तीसरा जो है 27 नवंबर से 2 दिसंबर के बीच होगा। अगली न्यूज़ भी देखिए जिससे संबंधित है, DAROGA भर्ती के लिए परीक्षा 12 नवंबर से और इसमें भी वही सारी चीज़ें बताई गई हैं। अगली न्यूज़ भी दरोगा भर्ती परीक्षा के लिए एक दिन रिजर्व, यहाँ पर यह बताया गया है यदि किसी केंद्र पर परीक्षा के आयोजन में कोई दिक्कत आती है तो वो परीक्षा 3 दिसंबर को कराई जाएगी। भर्ती में सब इंस्पेक्टर नागरिक पुलिस के जो पद हैं उनके बारे में बताया गया है। बाकी जो परीक्षा है उस दिन कोई और परीक्षा ना हो उसके संदर्भ में बताया गया और पहचान पत्र के रूप में केवल आधार कार्ड ही स्वीकार होगा, ये भी यहाँ पर बताया गया। अगली न्यूज़ है दरोगा भर्ती की परीक्षा 3 चरणों में 12 से, यहाँ पर भी 13 जिलों में 92 केंद्रों पर होगी परीक्षा। बिना आधार कार्ड के जो परीक्षा केंद्र है उसमें प्रवेश नहीं मिलेगा। हेल्पलाइन नंबर भी जो है वो जारी किया गया है। अगली न्यूज़ एसएससी स्किल टेस्ट में जिले में बासठ फीसदी अभ्यर्थी जो है वो शामिल हुए। CHSL 2019 चार केंद्रों पर हुई परीक्षा, मध्य क्षेत्र जो है उसमें कुल छह हजार एक सौ चौंसठ रहे उपस्थित। इसी में ही देखिए डीएलएड के संदर्भ में भी वही जो ऊपर न्यूज़ हमने बताई कि डीएलएड परीक्षा के परिणाम जारी, इस टाइप से न्यूज़ जो है वो प्रकाशित हुई है। अगली न्यूज़ है सीएचएसएल परीक्षा में दूसरे के स्थान पर बैठे 21 जो है वो गिरफ्तार। प्रयागराज में चारों परीक्षा केंद्र जो है उससे पकड़े गए, दूसरे की परीक्षा देते हुए, तो उसी के बारे में बताया गया। अगली न्यूज़ है सेना भर्ती धांधली में 3 प्रदेशों में सीबीआई के जो है वो छापे, लखनऊ से जो है वो न्यूज़ है। अगली न्यूज़ इसमें यूपी बिहार समेत 5 राज्यों के पकड़े गए सॉल्वर। यहाँ पर सीएचएसएल की जो प्रारंभिक परीक्षा है उसके बारे में बताया गया है। अभ्यर्थियों से प्रमाण पत्र मांगे गए हैं, ये स्टाफ नर्स भर्ती जो है उससे संबंधित बताया गया है। इसी में ही टीजीटी पीडी पीजीटी के जो चयनित है उनको सम्मान जो है वो किया गया, उसके बारे में भी बताया गया है। और स्किल टेस्ट जो है उसमें 65% जो है वो सफल हुए हैं एसएससी जो है उसकी परीक्षा में सीएचएसएल की, उसके बारे में भी बताया गया है। अगली न्यूज़ है CIVIL सेवा की फ्री कोचिंग में इस बार कम जो है वो आवेदन, ऑनलाइन आवेदन करें। अंतिम तिथि जो है वो 8 नवंबर है। प्रवेश पत्र डाउनलोड की जो है वो 15 नवंबर है और प्रवेश परीक्षा परिणाम की 27 नवंबर है। कोचिंग जो है वो 30 नवंबर से शुरू होगी। यहाँ पर वेबसाइट भी दे रखी है जिस पे आप जो है वो विजिट कर सकते हैं। सेकंड लास्ट न्यूज़ आपकी दोनों जो लास्ट की न्यूज़ है वो करंट अफेयर से रिलेटेड है कि राहुल द्रविड़ जो है वो बने हैं भारतीय टीम के मुख्य कोच। तो 2023 वनडे विश्व कप तक जो है इनका कार्यकाल रहेगा। न्यूजीलैंड के खिलाफ घरेलू सीरीज में जो है ये संभालेंगे जिम्मेदारी। तो अब वर्तमान में कोच जो है वो राहुल द्रविड़ जो है वो बन गए हैं। अगली और इस वीडियो की लास्ट करंट अफेयर देखते हैं। इसके अलावा वीडियो पसंद आए तो लाइक भी सभी लोग अवश्य करते रहिएगा। कि भारतीय टीका जो कोवैक्सीन है उसको वैश्विक मान्यता जो है वो प्रदान कर दी गई है। प्रश्न ऐसे ही यहाँ से पूछा जा सकता है करंट अफेयर से कि भारत में वैक्सीन कोविशील्ड है, कोवैक्सीन है, तो किसको जो है वो वैश्विक मान्यता मिली है? तो कोवैक्सीन को जो है वो मिली है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने जो है वो आपात इस्तेमाल की अनुमति जो है वो दे दी है।
और 18 साल से ऊपर के लोगों को ये टीका लगाने की मंजूरी जो है वो दी गई है, ये भी यहाँ पर क्लियर किया गया है। तो यही था हमारे ओवरऑल अपडेट में। इसी प्रकार डेली अपडेट पाते रहने के लिए चैनल सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल अवश्य ऑन कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आया हो लाइक कीजिएगा और लोग साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।